दोस्तों आज से कुछ दिन पहले सोनी टीवी पे एक रियलिटी शो आता था जिसका नाम था shark tank india, जो कि अब खत्म हो चुका है। लेकिन दोस्तों अब भी लोगों में इसकी बहुत ही ज्यादा दीवानगी है, लोग पुराने एपिसोड्स को भी बार बार देख रहे हैं। तो दोस्तों अगर आप भी shark tank india के फैन थे या फिर हैं तो आपको ये चीज पता होगी कि शो के अंदर बासठ हज़ार से भी ज्यादा लोगों ने अप्लाई किया था, मतलब बासठ हजार से भी ज्यादा बिजनेसेस ने अप्लाई किया था, जिसमें से सिर्फ एक सौ अट्ठानवे लोगों को सिलेक्ट किया गया, उसमें से सरसठ लोगों को डील मिली। और दोस्तों मैं आपको बता दूं ये डील दी गई थी शार्क्स की तरफ से। आप ये भी जानते होंगे इस शो के अंदर टोटल सात शार्क थे जिनका नाम था ashneer grover, anupam mittal, aman Gupta, vineeta singh, namita thapar, ghazal alagh और piyush bansal. दोस्तों आप ये तो जानते होंगे कि कौन सी कंपनी से एसोसिएटेड है, लेकिन आप ये डेफिनेटली नहीं जानते होंगे कि इनकी जर्नी क्या थी, इन्होंने कहां से शुरुआत की और साथ ही साथ में आज के टाइम में इन्होंने कौन सी कौन सी कंपनी में इन्वेस्ट किया हुआ है। तो दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं तो वीडियो को देखते रहिए। इस वीडियो के अंदर मैं आपको पूरी इंफॉर्मेशन देने वाला हूं। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, उसके बाजू में जो बेल आइकन उसे भी दबा दें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। हे दोस्तों, मेरा नाम है रजनीकांत शर्मा और आप देख रहे हैं Kamao Aur Kamane Do यूट्यूब चैनल। दोस्तों मैं आपको सातों Judges के बारे में डिटेल में बताऊं उससे पहले मैं आपको ये बता देता हूं, shark tank india का जो कॉन्सेप्ट है वो shark tank अमेरिका से लिया गया है और ये इंडिया में बहुत ज्यादा सक्सेसफुल हुआ। तो हो सकता है कुछ ही टाइम में आपको shark tank india का सेकंड सीजन भी देखने को मिले और हो सकता है उसमें जो Judges हों वो भी अलग हो। लेकिन आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं उन्हीं सात Judges की जर्नी के बारे में कि उन्होंने कहां से शुरुआत की और उनके पास इतने पैसे कहां से आए। तो चलिए दोस्तों फटाफट देख लेते हैं आज के जो सबसे पहले जज हैं ashneer grover. दोस्तों मैं आपको बता दूं ये आई I T Delhi और आई I am Ahmedabad के स्टूडेंट रह चुके हैं। अपने स्कूल और कॉलेज के टाइम में ये बहुत ही ज्यादा इंटेलिजेंट थे और अपने इंटेलिजेंस के लिए बहुत ही ज्यादा जाने जाते थे। और दोस्तों मैं आपको बता दूं ग्रेजुएशन के दौरान ही इनका selection as an exchange student France के I N S A Lyon में हो गया। और उसके बाद में दो हज़ार दो से लेकर दो हज़ार तीन तक ashneer grover एक एक्सचेंज प्रोग्राम के दौरान फ्रांस में चले गए। दोस्तों मैं आपको एक चीज बता दूं, इनके एकेडमिक्स के दौरान फ्रेंच एम्बेसी ने इनको इक्यावन लाख चौदह हजार तीन सौ चालीस रुपए तक की स्कॉलरशिप ऑफर की गई थी। दोस्तों मैं आपको बता दूं पढ़ाई कंप्लीट करने के बाद में इन्होंने मई दो हज़ार छह से लेकर मई दो हज़ार तेरह तक कोटक इन्वेस्टमेंट बैंकिंग में एज अ वाइस प्रेसिडेंट काम किया। उसके बाद में इन्होंने मई दो हज़ार तेरह से लेकर मार्च दो हज़ार पंद्रह तक अमेरिकन एक्सप्रेस में as a corporate development director के तौर पे काम किया। और उसके बाद में दोस्तों इन्होंने ज्वाइन की ग्रोफर्स। और मैं आपको बता दूं इनका जो पोस्ट था वो था सी एफ ओ। सी एफ ओ का फुल फॉर्म होता है चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर। और ये वहां पे काम किए मार्च दो हज़ार पंद्रह से लेकर अगस्त दो हज़ार सत्रह तक। और फाइनली उनकी आखिरी जॉब थी पीसी ज्वेलर्स में as a head of new business, जहां पे उन्होंने नवंबर दो हज़ार सत्रह से लेकर अक्टूबर दो हज़ार अठारह तक काम किया। और उसके बाद में दोस्तों फाइनली उनकी मुलाकात हुई भारत पे के फाउंडर से, जिसका नाम है शाश्वत नखरानी। और दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा इन्होंने भारत पे में इन्वेस्ट किया और भारत पे के को फाउंडर भी बने। और दोस्तों मैं आपको बता दूं ये हाल फिलहाल में भारत पे के एम डी और को फाउंडर है। दोस्तों अगर अभी हाल फिलहाल की बात करूं तो भारत पे कंपनी में ashneer grover का nine point five percent stake है। इसके अलावा seven point eight percent stake Shashwat Nakrani का है। इसके अलावा दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा जो मेजोरिटी ऑफ स्टेक है उन्नीस पॉइंट छह परसेंट वो सिकोया कैपिटल का है और इनकी Net Worth है सात सौ दस करोड़ रुपए। दोस्तों ये भारत पे के अलावा और भी पचपन स्टार्टअप में इन्वेस्टमेंट कर चुके हैं, जिनमें से कुछ पॉपुलर नाम है the whole truth, India Gold, Audio Capital and Front Row. इसके अलावा और भी बहुत सारे स्टार्टअप्स हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर मैं shark tank india की बात करूं तो इन्होंने बहुत सारे बिजनेसेस में इन्वेस्ट किया, जिनमें से कुछ हैं Blue Pine Industries, Boost Scooter, Tags Food, Skippy Pop, Raising Superstar, Beyond Snack, Motion Breeze, Bamboo India, Find Your Kick India, Aas Vidyalaya, V Stock, In a Can, Get Away, Hair Originals and Event Deep. दोस्तों जब मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में कहा था कि एक सौ अट्ठानवे लोगों में से सिर्फ सरसठ लोगों को डील मिली, तो आपके मन में यह ख्याल तो जरूर आया होगा कि बाकी के जो एक सौ इकतीस लोग थे उनको डील क्यों नहीं मिली। देखिए दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा जो सरसठ स्टार्टअप थे वो एक सक्सेसफुल स्टार्टअप थे और जितने भी शार्क्स थे जिन्होंने इन्वेस्ट किया उनको ये लगा कि अगर हम इनके अंदर पैसे डालेंगे तो हमारे पैसे बहुत ही ज्यादा बढ़ जाएंगे, हमारे इन्वेस्टमेंट पर हमको अच्छा खासा रिटर्न मिलेगा। तो दोस्तों अगर आप भी एक सक्सेसफुल स्टार्टअप रन करना चाहते हैं तो मैं आपको एक बुक रिकमेंड करना चाहूंगा। उस बुक का नाम है the lean startup. दोस्तों मैं आपको बता दूं इस बुक से आपको ऐसी बहुत सारी चीजें सीखने को मिलेगी जो आपको एक सक्सेसफुल स्टार्टअप बनाने में मदद करेगी। अगर आपके पास ये बुक अवेलेबल नहीं है तो ये बुक मिल जाएगी आपको KUKU F एम पे। दोस्तों मैं आपको बता दूं KUKU F एम इंडिया का लीडिंग ऑडियो बुक प्लेटफॉर्म है। इनके प्लेटफॉर्म पे आपको इंग्लिश के अलावा सेवन अदर लैंग्वेजेस में ऑडियो बुक्स मिल जाती है। और दोस्तों ये purely made in India application है। अगर हम इनके गूगल प्ले स्टोर रेटिंग की बात करें तो इनकी रेटिंग है फोर पॉइंट फाइव। तो दोस्तों इसी से हम अंदाजा लगा सकते हैं कि ये प्लेटफॉर्म कितना ज्यादा पॉपुलर है। इसके अलावा दोस्तों मैं आपको बता दूं इन्होंने तीन हजार से ज्यादा बुक को ऑडियो बुक में कन्वर्ट कर दिया है ताकि हमारी जिंदगी आसान हो जाए और हमको बुक्स पढ़ने के लिए अलग से टाइम निकालने की जरूरत ना पड़े। हमको जब भी टाइम मिले उस टाइम में हम बुक्स को इजीली सुन सके और बहुत सारा नॉलेज ले सके। इसके अलावा दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा वैलेंटाइन डे के मौके पर एक बहुत ही जबरदस्त ऑफर चल रहा है जिसका फायदा आप उठा सकते हैं। देखिए दोस्तों अगर आप KUKU F एम का एनुअल सब्सक्रिप्शन प्लान लेते हैं तो आपको एक Coupon Code यूज करना होगा। वो Coupon Code है सेल्फ लव फिफ्टी। अगर आप ये Coupon Code यूज करते हैं तो आपको स्ट्रेट अवे फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। और दोस्तों आप रोजाना एक रुपए से भी कम में पूरे साल भर के लिए हजारों बुक सुन सकते हैं। तो दोस्तों आप लोगों के लिए KUKU F एम का लिंक और Coupon Code मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जाइए उस पर क्लिक कीजिए, Coupon Code को अप्लाई कीजिए, आपको स्ट्रेट अवे फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं सेकंड शार्क के बारे में जिनका नाम है anupam mittal. दोस्तों आप ये तो जानते होंगे अनुपम मित्तल शादी डॉट कॉम से एसोसिएटेड है, लेकिन क्या आप जानते हैं उनकी पेरेंट कंपनी का नाम क्या है? उनकी पेरेंट कंपनी का नाम है पीपल ग्रुप। मैं आपको बता दूं पीपल ग्रुप के अंदर और भी छोटी छोटी बहुत सारी कंपनीज है जैसे शादी डॉट कॉम, मकान डॉट कॉम, मौज मोबाइल ऐप, पीपल पिक्चर्स और भी बहुत सारी कंपनीज है। इसके अलावा दोस्तों वो Internet and Mobile Association India के फाउंडिंग मेंबर और फॉर्मर चेयरपर्सन भी रह चुके हैं। और साथ ही साथ में दोस्तों वो एस टू इंडिया के को चेयरपर्सन भी हैं। और दोस्तों अगर मैं उनके एजुकेशन की बात करूं तो उन्होंने अपना एजुकेशन यू एस से कंप्लीट किया, उनके कॉलेज का नाम था बॉस्टन। उसके बाद में दोस्तों उन्होंने नाइनटीन नाइंटी फोर से लेकर नाइनटीन नाइंटी सेवन तक ऑपरेशन एंड स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट में स्पेशलाइजेशन कंप्लीट किया। एम बी ए कंप्लीट करने के बाद में उन्होंने पीपल ग्रुप की शुरुआत की और सबसे पहली साइट बनाई सगाई डॉट कॉम, जो कि एक मैट्रिमोनियल साइट थी। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा सगाई डॉट कॉम को बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला, लेकिन अनुपम मित्तल समझते थे कि अगर वो सगाई डॉट कॉम के साथ कंटिन्यू करते हैं तो बड़े लेवल पर स्केल नहीं कर पाएंगे, इसीलिए उन्होंने शादी डॉट कॉम का डोमेन बाय किया जिसके लिए उनको पच्चीस लाख रुपए देने पड़े। उसके बाद में दोस्तों उन्होंने मकान डॉट कॉम की शुरुआत की। फिर दोस्तों बारह मई दो हज़ार पाँच में उन्होंने मौज मोबाइल प्राइवेट लिमिटेड नाम से एक कंपनी बनाई। इसी प्रकार उन्होंने और भी छोटे छोटे बिजनेस शुरू किए। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा अगर इन्वेस्टमेंट की बात करें तो दो सौ से भी ज्यादा कंपनीज में ये इन्वेस्ट कर चुके हैं। और दोस्तों इनका जो सबसे सक्सेसफुल इन्वेस्टमेंट था वो था ओला के अंदर। इसके अलावा दोस्तों ये और भी बहुत सारे स्टार्टअप में इन्वेस्टमेंट कर चुके हैं, जैसे कि कैशबुक, इलेक्ट्रिक पे, लिस्टो और भी बहुत सारी कंपनीज है। इसके अलावा दोस्तों अगर हम इनके Net Worth की बात करें तो वो है पच्चीस मिलियन डॉलर, जो कि इंडियन करेंसी में होता है एक सौ छियासी या फिर एक सौ सत्तासी करोड़ रुपए। shark tank india में इन्होंने किस किस बिजनेस में इन्वेस्ट किया, चलिए वो देख लेते हैं। Heart up my sleeves, Cos I Q, Revamp Moto, Skippy Pops, Viva Life Innovation, Easy Life, Meet Your, Coco Fit, Bamboo India, Let's Try, Find Your Kicks India, In a Can, the Quirky Nari, Hair Originals and Loka. तीसरे जज है Aman Gupta, जो कि बोट कंपनी से एसोसिएटेड है। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा इन्होंने एम बी ए किया हुआ है फाइनेंस एंड स्ट्रेटेजी और जनरल मैनेजमेंट एंड मार्केटिंग के अंदर। मैं आपको बताना चाहूंगा इन्होंने अपने करियर की शुरुआत की थी सिटी कंपनी से और इन्होंने वहां पे एज एन असिस्टेंट मैनेजर काम किया मार्च दो हज़ार तीन से लेकर अगस्त दो हज़ार पाँच तक। उसके बाद में दोस्तों दो हज़ार पाँच से लेकर दो हज़ार दस तक ये advance tele media private limited के अंदर एज ए को फाउंडर और सी ई ओ के तौर पे काम करते रहे। जून दो हज़ार ग्यारह से लेकर फरवरी दो हज़ार बारह तक इन्होंने के पी एम जी कंपनी में बतौर सीनियर मैनेजमेंट कंसल्टेंट काम किया। उसके बाद में दोस्तों इन्होंने दो हज़ार बारह से लेकर दिसंबर दो हज़ार तेरह तक सैमसंग की एक कंपनी हरमन इंटरनेशनल में इंडिया सेल्स डायरेक्टर के पद पे काम किया। इसके बाद में दोस्तों वो अप्रैल दो हज़ार चौदह में इमेजिन मार्केटिंग के को फाउंडर बने और दोस्तों फाइनली दो हज़ार सोलह में उन्होंने बोट कंपनी के फाउंडर समीर मेहता के साथ मिलकर बोट कंपनी की शुरुआत की और आज के टाइम में वो बोट कंपनी में सी एम ओ के पद पे काम कर रहे हैं। सी एम ओ का फुल फॉर्म होता है चीफ मार्केटिंग ऑफिसर। दोस्तों अभी हाल फिलहाल में Aman Gupta के पास बोट कंपनी के अट्ठाईस पॉइंट एक परसेंट स्टेक है। इसके अलावा समीर मेहता के पास भी सेम स्टेक है और मैं आपको बताना चाहूंगा बाकी के जो स्टेक्स हैं वो अलग अलग कंपनीज के पास हैं। और दोस्तों अगर हम उनके Net Worth की बात करें तो उनकी Net Worth है सात सौ नौ करोड़ रुपए से लेकर सात सौ सोलह करोड़ रुपए के बीच में। और मैं आपको बता दूं ये एज एन एंजल इन्वेस्टर भी काम करते हैं, इन्होंने बहुत सारी कंपनीज में इन्वेस्ट किया हुआ है। और अगर मैं shark tank india की बात करूं तो इन्होंने कौन से कौन से बिजनेस में इन्वेस्ट किया, चलिए वो देख लेते हैं। Blue Pine Industries, Bummer, Revamp Moto, Skippy Pops, Raising Superstar, Beyond Snack, Alter, Nut Job, Meet Your, Event Beep, Arcot Surface Textures, Farda, Loka, Hammer Lifestyle, Beyond Water, Cocofit, Let's Try, Find Your Kicks India, V Stock, In a Can, Get Away, Namya Foods and the Rental Project. इसके अलावा दोस्तों इन्होंने शिप रॉकेट और टेन क्लब में भी इन्वेस्टमेंट किया हुआ है। चौथी शार्क है vineeta singh. दोस्तों आप जानते होंगे शुगर कॉस्मेटिक की सी ई ओ और को फाउंडर है। और मैं आपको यह भी बता दूं शुगर कॉस्मेटिक इंडिया का फास्टेस्ट ग्रोइंग ब्यूटी ब्रांड है। इनके पूरे ऑल ओवर इंडिया में एक सौ तीस से भी ज्यादा सिटीज के अंदर ढाई हजार से भी ज्यादा ब्रांडेड रिटेल आउटलेट हैं। और दोस्तों अभी हाल फिलहाल में vineeta singh के पास शुगर कॉस्मेटिक के सोलह पॉइंट पाँच पाँच परसेंट स्टेक है। और दोस्तों अगर मैं इनके Net Worth की बात करूं तो इनकी Net Worth है आठ मिलियन यू एस डॉलर, जो कि इंडियन करेंसी में होता है उनसठ करोड़ रुपीस से लेकर साठ करोड़ रुपीस के बीच में। दोस्तों मैं आपको बता दूं ये आई I T Madras और आई I am Ahmedabad में पढ़ चुकी हैं। इसके अलावा दोस्तों ये टेडेक्स टॉक की स्पीकर भी रह चुकी हैं। और चलिए अब बात कर लेते हैं कि इन्होंने shark tank india में कौन से कौन से बिजनेस में इन्वेस्टमेंट किया है। Blue Pine Industries, Booth Scooters, Heart of My Sleeves, Knocked, Cos I Q, Skippy Pops, Aririo. पांचवी जज है namita thapar, जिसको शो में कहा जाता था फार्मा, क्योंकि दोस्तों ये ग्लोबल फार्मा कंपनी की एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है, जिस कंपनी का नाम है एमक्योर फार्मा। दोस्तों मैं आपको बता दूं इस कंपनी का पूरे साल का टर्नओवर है चार हजार करोड़ रुपए से भी ज्यादा का। इसके अलावा दोस्तों namita thapar incredible venture limited और ऑनबोर्ड फिनोलेक्स केबल की भी फाउंडर और सी ई ओ हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं namita thapar ने कंपनी ज्वाइन की थी एज अ सी एफ ओ, जिसका फुल फॉर्म होता है चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर, क्योंकि उन्होंने सी ए किया हुआ है और साथ ही साथ में एम बी ए भी किया हुआ है। और अभी हाल फिलहाल की बात करें तो उनके पास एमक्योर कंपनी के three point two one percent stake है। इसके अलावा जो मेजोरिटी स्टेक है उनके पापा के पास है, जिनका नाम है सतीश मेहता, इकतालीस पॉइंट नाइन दो परसेंट। और दोस्तों अगर हम इनके Net Worth की बात करें तो इनकी Net Worth है छह सौ करोड़ रुपए के आसपास। चलिए दोस्तों अब देख लेते हैं कि इन्होंने shark tank india में कौन से कौन से बिजनेस में इन्वेस्टमेंट किया। Bummer, Skippy Pops, Alter, Nut Job, Farda, Ollie Lifestyle, Cocofit, Beyond Water, Find Your Kicks India, Aas Vidyalaya, V Stock, In a Can, Get Away, the Quickery और the renal project. अगली शार्क है ghazal alagh. दोस्तों ये भी हाल फिलहाल की बहुत ही पॉपुलर कॉस्मेटिक ब्रांड से एसोसिएटेड है, जिनका नाम है ममास अर्थ। मैं आपको बता दूं ये ममास अर्थ की सी ई ओ और फाउंडर है। इन्होंने दो हज़ार दस में अपना बी सी ए कंप्लीट किया। उसके बाद में दो हज़ार तेरह में स्कूल ऑफ विजुअल आर्ट्स से इंटेंसिव समर कोर्स भी किया। और दोस्तों मैं आपको बता दूं दो हज़ार सोलह में इन्होंने ममास अर्थ कंपनी की शुरुआत की और आज के टाइम में इस कंपनी का जो टर्नओवर है वो है एक सौ पंद्रह बिलियन डॉलर का। और दोस्तों अभी हाल फिलहाल में ghazal alagh के पास ममास अर्थ के three point five eight percent stake है। इसके अलावा दोस्तों ममास अर्थ का जो मेजोरिटी ऑफ स्टेक है वो उनके हस्बैंड के पास है, जो उनके को फाउंडर भी है वरुण अलग, और उनके पास है thirty eight point seven two percent. और दोस्तों अभी हाल फिलहाल में इनकी जो Net Worth है वो एक सौ बारह करोड़ रुपया। मैं आपको यह भी बता दूं कि इन्होंने shark tank india में किसी भी बिजनेस में इन्वेस्ट नहीं किया। दोस्तों मैं आपको अगले शार्क के बारे में बताऊं उससे पहले आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि इन सातों में से आपके फेवरेट शार्क कौन से थे। दोस्तों सातवें शार्क हैं piyush bansal. आप खुद जानते होंगे ये लेंसकार्ट कंपनी से एसोसिएटेड है। ये लेंसकार्ट कंपनी के सी ई ओ एंड को फाउंडर है। मैं आपको बताना चाहूंगा लेंसकार्ट कंपनी की शुरुआत करने से पहले इन्होंने बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज में काम किया हुआ है, जिनमें से माइक्रोसॉफ्ट भी एक कंपनी है। लेकिन इनका हमेशा से सपना था कि एक ऐसा स्टार्टअप शुरू करें जो लोगों की जिंदगी बदल दे। तो इन्होंने दो हज़ार सात में एक स्टार्टअप शुरू किया जो कि पूरी तरीके से फेल हो गया। उसके बाद में दो हज़ार दस में इन्होंने लेंसकार्ट की शुरुआत की और आज के टाइम में लेंसकार्ट एक बहुत बड़ी कंपनी बन चुकी है। मैं आपको यह भी बता दूं कि दो हज़ार बीस में इन्होंने स्पीडो नाम की कंपनी के अंदर सात लाख डॉलर का इन्वेस्टमेंट किया। इसके अलावा और भी बहुत सारे बिजनेसेस में, स्टार्टअप में इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया हुआ है। और दोस्तों मैं अभी हाल फिलहाल में लेंसकार्ट के स्टेक्स की बात करूं तो piyush bansal के पास आठ पॉइंट दो एक परसेंट स्टेक है। इसके अलावा दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा उनकी जो सिस्टर है वो सी ए है, चार्टेड अकाउंटेंट, और उनके पास आठ पॉइंट एक आठ परसेंट स्टेक है लेंसकार्ट का। दोस्तों अगर मैं piyush bansal के Net Worth की बात करूं तो Net Worth है एक सौ तीस करोड़ रुपए। चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं shark tank india में इन्होंने कौन से कौन से बिजनेस में इन्वेस्टमेंट किया। Viva Life Innovation, Easy Life, Aririo, Nut Job, Meet Your, Event Beep, P N T, Find Your Kicks India, Aas Vidyalaya, Road Bounce, V Stock, the State Plate, In a Can, Hair Originals and Loka. तो दोस्तों shark tank india के सीजन वन की ये सात जजेस थे, इनमें से कौन सा आपका फेवरेट है प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताइएगा। और जब सीजन टू आएगा तो उनके जजेस के बारे में भी हम ऐसे ही वीडियो बनाकर अपलोड करेंगे। इसके अलावा दोस्तों मैंने KUKU FM का लिंक और Coupon Code इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो जाइए लिंक पे क्लिक कीजिए, Coupon Code को अप्लाई कीजिए, आपको स्ट्रेट अवे फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए। आपके मन में कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में लिख के पूछिए, मैं उसका जवाब जरूर दूंगा। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके बाजू में जो बेल आइकन उसे भी दबा दें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए।